महिला एवं बाल विकास द्वारा संचालित विभिन्न कल्याणकारी योजनाओं के तहत हमीरपुर जिला में चालू वित्त वर्ष में ग्यारह हजार सात सौ पैंसठ महिलाओं को लाभान्वित किया गया है। इस पर करीब साढ़े चार करोड़ की राशि व्यय की गई है। ये जानकारी उपायुक्त हमीरपुर डॉक्टर ऋचा वर्मा ने हमीर भवन में महिला एवं बाल विकास विभाग की उपलब्धियों पर आयोजित प्रेस से मिले कार्यक्रम की अध्यक्षता करते हुए दी। उन्होंने कहा कि महिला एवं बाल विकास के लिए सरकार द्वारा बाल महिलाएँ सुरक्षा योजना, प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, मुख्यमंत्री कन्यादान योजना, मदर टेरेसा योजना, विधवा पुनर्विवाह योजना आरंभ की गई है। उन्होंने कहा कि बाल बालिका सुरक्षा योजना के तहत हमीरपुर जिला में चालू वित्त वर्ष में सत्तासी पात्र बच्चों को लाभान्वित किया गया है तथा इस पर ग्यारह लाख सत्तासठ हजार की राशि व्यय की जा चुकी है। इस योजना के तहत अनाथ, असहाय बाल बालिकाओं को जिला कार्यक्रम अधिकारी की देखरेख में किसी संपन्न परिवार में रखा जाता है ताकि इन बच्चों को बाल आश्रम, बालिका आश्रम में प्रवेश के लिए बाध्य नहीं होना पड़े। इसी तरह से बेटी है अनमोल योजना के तहत हमीरपुर जिला में 1609 बेटियों को लाभान्वित किया गया है तथा प्रत्येक बेटी की बारह बारह हजार की एफडी करवाई गई है। उन्होंने कहा कि सरकार की ओर से निर्धन तथा गरीब बेटियों की शादी के लिए मुख्यमंत्री कन्यादान योजना आरंभ की गई है। इसके तहत गरीब बेटियों की शादी के लिए चालीस हजार रुपये की आर्थिक मदद दी जाती है। इस योजना के तहत हमीरपुर जिला में चालू वित्त वर्ष में नब्बे बेटियों को लाभान्वित किया गया है तथा तथा इस पर पैंतीस लाख साठ हजार की राशि व्यय की गई है। उन्होंने कहा कि मदर टेरेसा योजना के तहत दो हजार दो सौ छियासठ महिलाओं को लाभान्वित किया गया है तथा इस पर चौतालीस लाख साठ हजार की राशि व्यय की गई है। विधवा पुनर्विवाह योजना के तहत पचास हजार की राशि प्रदान की जाती है तथा इस योजना के तहत चार महिलाओं को लाभान्वित किया गया है। उपायुक्त हमीरपुर डॉक्टर ऋचा वर्मा ने कहा कि महिला एवं बाल विकास विभाग द्वारा चलाई जा रही कल्याणकारी योजनाओं का ग्रामीण स्तर पर व्यापक प्रचार प्रसार सुनिश्चित करने की दिशा निर्देश भी अधिकारियों को दिए गए हैं ताकि ज्यादा से ज्यादा पात्र लोग लाभान्वित हो सकें। इससे पहले जिला कार्यक्रम अधिकारी तिलक राज आचार्य ने उपायुक्त का स्वागत करते हुए विभाग द्वारा चलाई जा रही विभिन्न योजनाओं की विस्तार से जानकारी प्रदान की।
आज के कार्यक्रम का उद्देश्य था, हमने आज एक डिपार्टमेंट को चूज़ किया, महिला एवं बाल विकास विभाग, ताकि इसकी, इस विभाग द्वारा जो भी सरकार की कल्याणकारी योजनाएँ चलाई जा रही हैं, प्रेस के माध्यम से वो जनता तक पहुंचाना इसका मेन उद्देश्य था, ताकि लोगों को ये पता चले कि क्या क्या स्कीम्स हैं और किन किन स्कीम्स पे वो इसमें लाभ पा सकते हैं, ताकि हमारे पास ज़्यादा से ज़्यादा लाभार्थी पहुँचे और इन स्कीम्स का लाभ लें।
हाँ मैडम कुछ स्कीम्स का अभाव भी दिखा कुछ फीडबैक सही नहीं मिल पाई इस पर क्या आप करेंगे?
जैसे कि मैं
जैसे कि कुछ एक योजनाओं पे जवाब नहीं दे पाए अधिकारी।
नहीं, मुझे लगता है पूरी कोशिश की गई है और ये पहली बार इन्होंने ऐसा ऑर्गेनाइज किया है। और जो आपने डिमांड की है इन्फॉर्मेशन की, वो आपको पूरी ये प्रोवाइड करवा देंगे। बेटी है अनमोल कार्यक्रम के तहत इस वित्तीय वर्ष में अब तक 204 बेटियों को इसका लाभ दिया जा चुका है, जिसमें कि उनकी बारह हज़ार रुपये की एफडी करवा दी गई है। साथ ही साथ जो पोषण अभियान है उसमें भी जिला ने सितंबर माह में इस अभियान को जन आंदोलन के तौर पे पूरी इसकी एक्टिविटीज़ की, जिसकी वजह से हमारे जिला को प्राइज़ भी मिला गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से। साथ ही बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ कार्यक्रम के अंतर्गत भी बहुत सारी एक्टिविटीज़ की जा रही हैं, जैसे कि जिन बच्चियों ने हमारे ज़िले की अच्छा प्रदर्शन किया है, हमने उनके पोस्टर्स लगाए हैं जिला में। और एक और कार्यक्रम हमने चलाया है जिसमें कि दसवीं में जिन बच्चियों ने 80 प्रतिशत से ज़्यादा अंक प्राप्त किए हैं उन को सम्मानित किया गया है जिला भर में। साथ ही साथ उनकी कैरियर काउंसलिंग भी करवाई गई है एनआईटी के प्रोफेसर्स के माध्यम से। और इस दिशा में आ, और भी हम आगे बहुत सारे कार्यक्रम करने की सोच रहे हैं।